चैनल मम्माश फूट कॉर्णर में आज बनाएंगे बहुत ज्यादा हेल्दी से भी हेल्दियस्ट जो की खीर जो हम बार्ली भी मूलते हैं जो को ये बहुत ज्यादा हेल्दी होती आगे में इसके बैनेफिट आपको और बताती रहूँगी वीडियो में चलिए आईए बनात हम जो की खीर उसके लिए यहां पर मैंने जो याने की बार्ली करीब तीन टेबले स्पून ले ली है और इसे थोड़ा साफ करके और हम अच्छे से पानी में पहले वाश कर लेंगे इसको यह मैंने अच्छे से धोलिया है इसको अब हम एक मिट्टी की कड़ाई यहां पर मैंने ली है क्योंकि मिट्टी में फ्रेंड्स हमारे खाने का न्यूट्रिशन हमें 100% मिलता है तो अगर आप हो सके तो मिट्टी के बरतन जरूर यूज कीजिए खाना बनाने के लिए इसमें म बहुत ही हेल्दी एस्ट खीर है आप इसे रेगुलर खाईए इससे आपकी जो है कमजोरी वगेरा और भी बहुत सारी बिमारिया जो है ठीक हो जाएगी इसे मैंने अच्छे से दो मिट के लिए चलाते हुए भून लिया है घी में बस दो मिटी ही भूनना है हमें इसे और फिर आधा लिटर से थोड़ा से ज्यादा करीब 600 से 700 मेली लिटर दूद डालूंगी और इसे फिर हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से चलाते हुए करीब 30 से 40 मिट के लिए हमें इसे लो फ्लेम पे पकाना है अच्छे से थोड़ा थोड़ा पीच बीच में हम चलाते हमारी बारली जो है अच्छे से पक जाए बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और हमारी जो दूद है यह भी हमारा बढ़िया गाड़ा हो जाए एकदम रबडी जैसा टेक्स्चर हो जाएगा फ्रेंड्स इसका यह भी 10 मिनिट हुए हमारी खीर उबलते हुए करीब 15-20 मिनिट के बाद में यहाँ पर शकर डालोंगी जिससे की जो यह अच्छे से पहले दूद में गल जाए उसके बाद ही हम शकर एट करेंगे अपनी स्वात्म हिसाफ से आप चाहें तो इसमें गूर भी डाल सकते हैं तो यह और भी ज्यादा हेल्दी हो जाएगी खीर और आप चाहें त बिल्कुल रेडी है फ्रेंड यह बहुत ही टेस्टी भी लगती है इसके हलके से रेशे जरूर मूं में आएंगे जो के लेकिन यह बहुत हेल्दी है तो आप इसे जरूर ट्राय किजिए और इसमें थोड़ा सा ड्राइफूर्ट डाल रही हूं आप अपने पसंद के जरूर शेयर करें और फ्रेंड हमेशा खुश रहें स्वस्त रहें थैंक यू